हलो स्टुडेंट्स तो बचो आईए स्टार्ट करते हैं अपना लेक्चर लास्ट क्लास में हमने आपको बताया था कि इलेक्रोस्टाटिक इंडक्शन मैथड ओफ चार्जिंग क्या है कैसे नुमेरिकल्स उसके उपर पूछे जाते हैं कैसा कोशन आप लोगों से पूछा जाएगा यह सब हम लोगों ने डिसकस किया उसके अंदर उसके बाद हम लोगों ने बात की कंड़क्शन मैथड ओफ चार्जिंग की जहां हम दो बॉडिज को टच करा कर चार्ज करा सकते हैं उस मैथड का नाम है कंड़क्शन मैथड ओफ चार्जिंग उस पर भी हमने बात की कि कैसे कैसे कोशन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं कंड़क्शन मैथड ओफ चार्जिंग की मेकैनिजम क्या है कैसे दो बॉडिज को चार्ज कराया जा सकता है ठीक है, current किस direction में pass होगी, positive charge किस direction में pass होगा और negative charge किस direction में जाएगा, ये सभी बाते हमने आपको बताई कैसा numerical पूछा जाएगा, या numerical में कैसे concept का use होगा, ये भी हम लोगों ने discuss किया ठीक है, तो बचों, अब हम बढ़ते हैं आगे, और हम अब next topic पढ़ते हैं और अगला topic है हमारे पास में, जो next topic आने वाला है, इसका नाम है gold leaf electroscope यानि इस topic का नाम है measurement of charge, यानि charge को कैसे मापा जाएगा, charge को हम measure कैसे करेंगे charge किस तरीके से measure होगा, यानि इस measurement of charge के topic में हम numerical value तो बिलकुल नहीं निकाल पाएगे numerical value आप नहीं निकाल पाएगे, यहां हम सिर्फ यह देखेंगे कि किसी भी body के charge को कैसे detect किया जाएगा कि उस पर charge है या उस पर charge नहीं है, value आप find out नहीं कर सकते हो यहां पर आप सिर्फ यह देख सकते हो कि body पर charge है या body पर charge नहीं है और body पर charge ज़ादा है या body पर charge कम है ठीक है? आईए देखें सबसे पहले आप topic का नाम लिखेंगे बिटा topic का नाम है gold leaf electroscope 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 ठीक है? इसी का दूसरा नाम आप लिखेंगे बिटा second जो उसका दूसरे नाम से ये exam में पूछा जाता है दूसरा नाम है voltameter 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 तीसरा जो उसका नाम है जिस नाम से ये exam में पूछा जाता है वो है ballistic ballistic galvanometer ballistic galvanometer और एक मैने आपको बताई दिया है gold leaf electroscope, gold leaf electroscope, यह मैंने आपको बताई दिया है। टीक है? electroscope-voltimeter-balistic- galvanometer और finally जो इसका last नام है, वो हम आपको बताई چुके हैं, gold leaf electroscope, electroscope-voltometer-balastic-galvanometer और gold leaf electroscope यह सभी के सभी एक ही device के नाम है और जिस device का हम use करेंगे हम मेजर करने के लिए मापने के लिए या CHARGE को DETECT करने के लिए जिस DEVICE का USE होता है उस DEVICE को हम इन 4 DEVICE के नाम से जानते हैं ठीक है? तो आप सबसे पहले एक काम करिए आप यहां से लेकर यहां तक नोट करिए DEVICE का नाम लिखिए यह पूरा नोट करिए फिर मैं आपको बताता हूँ कि device काम करती कैसे है कैसे device काम करेगी तो बटा उम्मीद है कि आपने note कर लिया होगा अब हम आपको बताते हैं कि device के काम करने की mechanism क्या होगी कैसे आपकी device काम करने वाली है आईए जानते हैं कि कैसे device काम करेगी ठीक है? देखे device कुछ इस तरीके से काम करती है ये पहला diagram है device का ठीक है? पहले मैं इसकी labeling कर देता हूँ कि कौन सी चीज क्या है? बिटा ये है हमारे पास में vacuum chamber vacuum chamber एक bottle के अंदर हमने vacuum बना दिया है ठीक है? ये है हमारे पास में metallic ball metallic bob कह लीजिए या metallic ball कह लीजिए ये है हमारे पास में insulator insulator ये है हमारे पास में metal rod metal rod और ये है हमारे पास में gold leaf ये है अपने पास में gold leaf ठीक है? ये vacuum chamber है ये gold leaf है ये metal rod है ये insulator है और ये metallic ball है ठीक है? ये हमारे पास में कोई unknown charge body है unknown charge body जिसका charge हमें measure करना है unknown charge body है इस body का charge हमें measure करना है ठीक है तो बेटा देखो होगा क्या सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ कि ये device दो तरीके से काम करती है एक है conduction और एक है induction हमें जिस body का charge measure करना है हमने उस body को लाकर इस metallic ball के साथ touch कराया rod के उपर ये जो unknown charge body है इसके उपर positive charge है जैसे ही हमने इस body को लाकर ball के साथ touch कराया यहां से positive यहां इस ball के उपर आ गया rod के उपर से थोड़ा सा positive यहां से यहां आ गया कुछ positive यहां से यहां आ गया याद करी कल की क्लास में मैंने बताया था, जैसे ही दो बाड़ी को टच कराएंगे, थोड़ा सा पॉजिटिव या थोड़ा सा नेगेटिव एक बाड़ी से दूसरी बाड़ी पर चला जाएगा, तो यह पॉजिटिव यहां से यहां आ गया, समझारी बात, अब यह एक गोल्ड की लीव पर आजाएगा और आधा पोजितिव एक गोल्ड की लीव पर यानि इस पर पॉजिटिव आ गया इसे खूलना स्टार्ट कर देंगी ऐसे ऐसे खुलना स्टार्ट कर देंगी बासमझ मारी है गोल्ड लीव्स ऐसे डाइवर्ज होना स्टार्ट कर देंगी डाइवर्ज होना स्टार्ट कर देंगी रिपेल करना स्टार्ट कर देंगी क्योंकि इस पर भी पॉजिटिव है और इस पर भी पॉजिटिव है जितनी ज़्यादा diverge होगी हम ये कहेंगे कि इस metallic unknown charge body पर उतना ज़्यादा charge होगा यानि इनके बीच का ये वाला angle जितना ज़्यादा होगा body पर charge उतना ज़्यादा होगा इस तरीके से gold leaf electroscope का use करते हुए किसी भी unknown body के charge को हम detect करते हैं या measure करते हैं इस method में ये जो मैंने आ induction method टच कराने वाला method unknown body को लाकर हमने यहां से touch कराया तो थोड़ा सा positive यहां से यहां आ गया समझ मेरी बात कुछ positive यहां आ गया वो positive यहां से move करेगा नीचे की तरफ high potential से low potential की तरफ इस पर भी आ जाएगा positive इस पर भी आ जाएगा positive अगर दोनों leaves के उपर positive आ गया तो दोन leaves एक दूसरे को ऐसे diverge करना start कर देंगी और diverge करते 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 एक point पर जाकर रुख जाएंगी समझ मेरी बात leaves के बीच में जितना ज्यादा divergence होगा आप यह कहेंगे कि unknown body पर उतना ज्यादा charge होगा उतना ज्यादा charge होगा इस तरीके से किसी भी unknown body के charge को हम conduction method क use करके conduction method का use करके detect करेंगे बिटा detect करेंगे समझ मेरी बात ओके यह condition हमारे पास में रहेगी अभी एक working यानि एक diagram मैंने आपको समझा दिया है अब हम बात करेंगे second diagram की इसे आप अपने copy में note कर लीजिए ओके बिटा तो उम्मीद करते हैं कि आपको समझा गई होगी बात और कोई problem नहीं होगी ठीक है चलिए अब हम बात करते हैं second condition की इस में इस method में काम कर रहा है conduction method यहाँ बिटा काम कर रहा है conduction sorry induction induction कैसे काम कर रहा है ज़र आप ध्यान से देखें यह है हमारे पास में unknown charge body unknown charge body अब आप यह देखो इस पूरी rod के अंदर बहुत सारा negative होगा बहुत सारा positive होगा यानि यहाँ से लेकर यहाँ तक की यह पूरी rod है न बिटा यह पूरी तरीके से अभी neutral है और आप बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि neutral का मतलब क्या होता है neutral का मतलब यह है कि जितना इसके अंदर negative है उतना ही इसके अंदर positive है हम इस unknown charge body को जिस पर positive charge है टच नहीं कराया इसके नजदीक लेकर आए जैसे ही हम इसके नजदीक लेकर आएंगे तो इस metallic rod के अंदर जितना भी negative होगा वो सब attraction की वज़ा से यहां पहुँच आएगा इस rod के अंदर जितना भी negative था वो सब attraction की वज़ा से यहां पहुँच गया और जितना भी positive था वो repulsion की वज़ा से यहां पहुँच गया जितना भी positive था वो repulsion की वज़ा से यहां पहुँच गया देखो बेटा इस बार हमने touch नहीं कराया यह पूरी की पूरी यहां से लेकर यहां तक neutral थी अब अगर neutral है तो इसका मतलब यह है कि इसके अंदर negative भी है इसके अंदर positive भी है जैसे ही इस unknown charge body को हम इसके नजदीक लेकर आए तो इस positive charge को देखकर यहां आगया negative charge नजदीक वाले किनारे पर negative आगया attraction की वज़ा से यानि rod के अंदर जितना भी negative था वो attract होकर यहां पहुँच गया बात समझ में आ रही है और जितना भी positive था वो repel होकर यहां पहुँच गया ठीक है यह positive इस positive से repel होकर यहां पहुँच गया और यह negative attract होकर यहां पहुँच गया अब ये positive यहां नहीं रह पाएगा ये यहां से तुरंद gold leaves पर फैल जाएगा ऐसे इस leaf पर भी आ गया positive और ये positive यहां से यहां भी इस तरीके से फैल जाएगा इस leaf पर भी आ गया positive यानि positive ना ऐसे फैल जाएगा positive उपर से नीचे आ रहा है ऐसे फैल जाएगा ऐसे बास समझ में आरी ही बिटा तो यहाँ पर भी आ गया positive charge और यहाँ पर भी आ गया positive charge अगर यहाँ पर भी positive और यहाँ पर भी positive तो positive positive की वज़ा से again दोनो leaves एक दूसरे को diverge करना start कर देंगी अब जैसे ही दोनों leaves एक दूसरे को diverge करेंगी इनके बीच का जो angle है वो बढ़ना start हो जाएगा और कुछ देर में जाकर दोनों leaves रुख जाएगी हम ये कहेंगे कि इनके बीच का ये वाला जो angle है ये जितना ज़ादा होगा इस unknown body के उपर charge उतना ज़ादा रहेगा यानि ये angle जितना ज़ादा होगा इस body का charge उतना ज़ादा रहेगा चार्ज का जो measurement होता है न बेटा वो पूरा का पूरा measurement इस angle के उपर depend करता है ये angle जितना ज़ादा इस body पर charge उतना ज़ादा ये angle जितना कम इस body पर charge उतना कम यानि charge is directly proportional to angle अगर कोई पूछे कि बही एक case में तो 30 degree का divergence हुआ और एक case में 60 degree का divergence हुआ तो बताईए कि कौन सी body पर charge जादा है 30 degree वाली पर या 60 degree वाली पर 30 degree का मतलब यह हो गया इतना divergence हुआ और 60 degree में इतना divergence हुआ जहां divergence जादा हुआ है उस body पर charge जादा होने वाला है इस तरीके से हम किसी भी body के charge को measure करेंगे with the use of electroscope नाम मैंने बताए नाम को धियान लखेगा device का नाम है electroscope दूसरा नाम है gold leaf electroscope तीसरा नाम है voltameter देखो बेटा बच्चा यहां बड़ा confuse होता है क्योंकि इसके नाम जैसी एक और device आती है जिसका नाम है voltmeter voltmeter voltage को मापता है लेकिन voltameter charge को measure करता है practical exam में पूछा जाने वाला यह बड़ा common question है question आता है कि voltmeter और voltameter में क्या difference है voltmeter और voltameter इन दोनों में क्या difference है तो voltmeter तो voltage को मापेगा और voltameter यह charge को measure करेगा पास समझ में आ रही है और finally जो चौथा नाम है हमारे पास में वो है ballistic galvanometer ballistic galvanometer यह चारो के चारो डिवाइस यह चारो के चारो नाम एक ही डिवाइस के हैं बिटा जो induction पे भी काम करती है यानि बीना touch कराने वाले concept पर भी काम करती है और touch कराने वाले concept पर भी काम करेगी पूरी working मैंने आपको समझा दी है उम्मीर है कि आप लोगों को समझा गई होगी बात कोई problem नहीं होगी diagram note कर दीजिए पिर हम बात करेंगे आगे ओके इस तरीके से बिटा concept हमारा काम करने वाला है अब आप जैसे ये थर्ड वाला example देखे आप ध्यान से ठीके आप क्या कहोगे इसे देख कर भई ये unknown charge body है हमने इस बार भी touch नहीं कराया अगर touch नहीं कराया तो induction method काम कर रहा है यहाँ पर जहां आप दो body इसको touch नहीं कराते है और बिना touch कराया आप charge कराते है वहाँ induction method काम करेगा आप negative body को इसके पास में लेकर आए तो इसके अंदर जितना भी positive था वो सब attract होकर यहां पहुँच गया सब attract होकर यहां पहुँच गया और जितना भी negative था वो सब repel होकर यहां पहुँच गया जितना भी negative था वो सब repel होकर यहां पहुच गया negative ने इसके अंदर मौझूद पूरे positive को अपनी तरफ attract कर लिया और negative ने negative को repel कर दिया अब यह negative यहां से move करेगा नीचे थोड़ा इधर चला जाएगा थोड़ा इधर चला जाएगा यहां इस leave पर आजाएगा negative charge और यहां इस leave पर भी आजाएगा negative charge इस पर भी negative आगया इस पर भी negative आगया जब दोनों leaves पर negative आगया तो अब leaves एक दूसरे को diverge करना start कर देंगी क्योंकि negative और negative के बीच में repulsion काम करता है और repulsion की वजा से दोनों leaves एक दूसरे को ऐसे diverge करना start कर देंगी बासमझना रही है? leaves एक दूसरे को diverge करती जाएंगी, करती जाएंगी, करती जाएंगी और जहां जाकर रूख जाएंगी तो आप वैसे ही कहेंगे, कि वही जितना जादा leaves के बीच में divergence हुआ है जितना जादा leaves ने एक दूसरे को ripple किया है इस body का charge उतना जादा रहने वाला है ऐसे हमारा gold leaf electroscope काम करेगा या खाली electroscope काम करेगा ठीक है? तो उम्मीद करता हूँ कि charge को कैसे मापा जाएगा चार्ज को कैसे measure किया जाएगा यह आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा इस device में दोनों concept काम करेंगे conduction method भी, वो मैं आपको सिखा चुका हूँ तच कराने वाला, जहां इस body को इसके साथ तच कराएंगे, और induction method भी जहां तच नहीं कराएंगे और इस method से हम charge की numerical value नहीं बता सकते हैं, यह इस method का drawback है हम सिर्फ यह बता सकते हैं कि charge कितना होगा और charge ज़्यादा होगा या कम होगा और body पर charge होगा या नहीं होगा, हम सिर्फ यह बता सकते हैं charge कितना होगा यह नहीं बता सकते हैं उमीद करते हैं कि आपका approach और आपका concept बिल्कुल clear होगया होगा कोई problem आपको नहीं होगी तो बेटा, charge के उपर आप यह समझे कि यह हमारा last concept था हमने charge के अंदर जितने भी topic आ सकते हैं वो सब हमने आपको समझा दिये सबसे पहले हमने आपको पढ़ाया कि electrostatics है क्या electrostatics माने charge in rest या properties shows by the static charge जो charge rest में रहता है वो जो जो property show करेगा वो सब electrostatics में आएंगी उसके बाद हमने आपको बताया कि charge है क्या किसी body पर electron का जादा होना या electron का कम होना charge है अगर किसी body पर electron जादा है तो negative charge है और अगर किसी body पर electron कम है तो positive charge है Q से denote करेंगे SI unit कुलंब होगी another units मैंने बहुत सारी बताई charge एक scalar quantity है फिर मैंने आपको charge की properties बतानी स्टार्ट की charge की सबसे पहली property थी quantization of charge Q is equal to NE जहाँ N integer रहने वाला है charge की second property थी additive nature of charge charge की third property थी charge is invariate charge की चौथी property थी conservation of charge पास समझ में आ रही है आप लोगों को बच्चो उसके बाद हमने किसी भी body को charge करने के methods आप लोगों को बताए number one rubbing method number two electrostatic induction method और number three conduction method उसके बाद charge को measure कैसे किया जाएगा charge को mapping कैसे कि कब charge ज़्यादा होगा और कब charge कम होगा हमने वो device आपको पढ़ाई just अभी उस device का नाम है gold leaf electroscope तो इस device के साथ बेटा charge का जो topic है वो overall पूरी तरीके से आप लोगों का हो गया है finish, charge पूरी तरीके से खतम हो गया है, अब charge के बाद हम नया topic स्टार्ट करेंगे अब देखो वच्चो charge हम लोगों ने पढ़ तो लिया है लेकिन थोड़ा साथ चार्ज को practically connect करने की कोशिश करते हैं कोशिश ये करते हैं कि यार चार्ज हम लोगों ने पढ़ लिया बहुत बढ़िया topic था charge positive charge, negative charge लेकिन इसका practically use कहां होता है चार्ज का practically use होता कहां है ठीक है, तो मैं आपको दो इसकी practical use बताता हूँ ये सिर्फ आपकी जानकारी और आपकी knowledge के लिए है आप धियान से सुनिएगा चार्ज का जो पहला practical use है वो laser printer में होता है ऐसा printer जिसकी printing बड़ी शांदार होती है बहुत अच्छे तरीके से print होता है laser printer के अंदर हम charge के concept का use करते हैं कैसे मैं आपको बताता हूँ printer के अंदर जैसे ही page enter करता है तो page को positively charge कर दिया जाता है printer page को positively charge कर देता है यानि पूरे page के ओपर positive charge वो फैला देता है समझ में आरी बात printer के अंदर जो ink पहले से मौजूद है उस ink पर होता है negative charge अब जैसे ही printer के अंदर से page move करेगा यानि ink बहुत अच्छे तरीके से page के ऊपर stick हो जाए बहुत अच्छे तरीके से page के ऊपर चिपक जाए जो हम लोगों ने printing की है वो printing fade ना हो उसके लिए हम इस concept का इस्तमाल करते हैं कि page को हमने positively charge कर दिया अब जैसे ही page printer के अंदर से move करेगा ink पर negative charge है ink जैसे ही page के ऊपर आकर ऐसे incident होती है तो ink पर negative, page पर positive दोनों एकड़म से चिपक जाते हैं एक दूसरे से और बहुत अच्छे तरीके से ink paper के ऊपर stick हो जाती है और बहुत शानदार printing आप लोगों को मिलती है ऐसे printing मिलती है जो fade नहीं होती है इस concept में हम charge के concept का इस्तमाल करेंगे या जो अच्छी xerox machine होती है उसमें भी इसी concept का इस्तमाल किया जाता है आगे बढ़ते हैं अब जैसे जो भी vehicles होते हैं four wheelers, two wheelers उनके ओपर paint करने के लिए spray वाला जो paint होता है उसमें भी हम लोग charge के concept का इस्तमाल करते हैं कैसे? आप ये समझो कि मुझे यहाँ paint करना है spray से तो spray से जैसे ही paint निकलता है न वेटा paint के ओपर positive charge होता है positive charge वो positive charge car के surface पर जो car का outer surface है उस पर जाकर बहुत अच्छे तरीके से stick कर जाता है क्योंकि positive charge body neutral body को भी अपनी तरफ attract करती है जैसे ही spray के अंदर से paint निकलेगा तो वो paint surface के साथ जाकर बहुत अच्छे तरीके से चिपक जाएगा क्योंकि एक पर charge है और एक पर charge नहीं है तो उस condition में भी attraction काम करता है वो उस पर बहुत अच्छे तरीके से जाकर चिपक जाता है और paint पूरे surface के ऊपर बहुत शामदार तरीके से फैल जाता है तो spray painting में और printer के अंदर laser printer के अंदर या xerox machine के अंदर हम इस concept का इस्तमाल करते हैं उमीद करते हैं कि आप लोगों को यह charge का topic अमने आपको पढ़ाया है यह समझ में आया हो कोई परेशानी आप लोगों को ना हो यह Sunday जो आपका test होने वाला है उसमें ज्यादातर question charge के ही है तो अच्छे दरीगे से आप charge का topic पढ़ ले और charge का topic पढ़ने के बाद आप फिर Sunday में अपना test दे बिटा अब मैं नया topic स्टार्ट कर रहा हूँ उमीद है कि वो भी आप अच्छे से समझेंगे इसे note करना चाहते हैं जल्दी से note कर लीजिए फिर हम आगे बढ़ेंगे चलिए बच्छो अब हम बढ़ते हैं आगे और देखिए next topic हमारे पास में आता है distribution of charge कुलम्स law से जस्ट पहले हम एक topic पढ़ेंगे जिस topic का नाम है distribution of charge कुलम्स law से जस्ट पहले हम इस topic को पढ़ेंगे topic का नाम है distribution of charge distribution of charge ठीक है यानि किसी भी surface के उपर जो charge को आप distribute करते हैं वो किस तरीके से करते हैं कौन सा method महाँ apply करते हैं distribution of charge देखो बिटा charge को हम दो तरीके से distribute करते हैं एक हमारा कहलाता है non uniform distribution of charge non uniform distribution of charge या हम इसे दूसरा नाम देते हैं discontinuous discontinuous distribution discontinuous distribution of charge ठीक है charge को distribute हम दो तरीके से करेंगे एक है हमारे पास में non uniform या इसी को हम लोग बोलते हैं discontinuous भाया इस condition में हम charge को कैसे फैलाते हैं जरा ध्यान से देखेगा जब हम किसी भी body के ऊपर charge को फैलाएंगे ना एक जैसे तरीके से किसी surface के ऊपर charge को नहीं फैलाते हैं कहीं charge हमने ज़्यादा दे दिया कहीं charge हमने कम दे दिया कहीं ज़्यादा दे दिया कहीं कम दे दिया इसे हम लोग बोलते हैं non uniform distribution या discontinuous distribution इसके ऊपर सवाल बहुत ही कम है लेकिन जितने भी सवाल इसके ऊपर है उनका standard बहुत हाई है बचो बहुत हाई standard है तो इसके सवाल मैं आपको बिल्कुल अलग से कराऊंगा last column slot के last level पर पहुंचकर हम इसके सवाल बिल्कुल अलग तरीके से करेंगे क्योंकि question सिर्फ 1% इसके ऊपर आते है लेकिन उनका standard बहुत शांदार होता है तो हम इसकी problem अलग से करेंगे बिल्कुल वैसे ये हमारे board के, neat के और means के syllabus में नहीं है ये सिर्फ और सिर्फ advance के syllabus में है तो दो दिन सवाल मैं आपको इसके लिए अलग से कराऊगा ठीक है? मैं इस पर star mark कर देता हूँ क्योंकि ये board के syllabus में नहीं है जो board के syllabus में नहीं होगा इस पर star mark कर देंगे हम लोग जहां हम एक जैसे तरीके से charge को नहीं फैलाते है कहीं charge को ज़्यादा फैला देते हैं कहीं charge कम फैला देते हैं कहीं ज़्यादा फैला दिया वो हमारा कहलाता है non-uniform अब आता है बेटा हमारे पास में दूसरे नंबर पे uniform distribution of charge uniform distribution of charge या हम इसे बोलते हैं continuous distribution of charge continuous distribution of charge continuous distribution of charge यह हमारे syllabus में है और इसे हमें बहुत अच्छे तरीके से पढ़ना है यह हमारे board, neat और j तीरों के syllabus में है यह सिर्फ और सिर्फ advanced के syllabus में है तो पहले जान लेते हैं कि uniform distribution of charge क्या है देखो भहिया, uniform distribution of charge क्या है जब आप किसी body पर charge को फैलाएं बिल्कुल एक जैसे तरीके से जब आप किसी body के ओपर charge को distribute करें बिल्कुल एक जैसे तरीके से कहीं ज़्यादा नहीं फैलाएं, कहीं कम नहीं फैलाएं बिल्कुल एक तरीके से आप distribute करें इसे हम लोग बोलते हैं uniform distribution uniform distribution uniform distribution बेटा बास समझ में आ रही है इसे हम कहेंगे uniform distribution of charge यह हमारा uniform distribution कहलाएगा यहां हमने एक जैसे तरीके से charge नहीं फैलाया तो non uniform यहां हमने एक जैसे तरीके से charge फैलाया तो यह हो गया uniform अब हम इसके uniform distribution के types की बात करेंगे और देखेंगे कि कैसी कैसी problem इसके उपर बनती हैं बिटा पहले आप लोग इसे note down कर लीजिए ओके तो उम्मीद है कि आपने note कर लिया होगा वीडियो को pause करके अपना अच्छे से note कर लीजिए आप लोग तो अभी हम लोग बात करते हैं बिटा next topic की और अगला point है हमारे पास में types of uniform distribution of charge types of uniform distribution of charge ठीक है अभी हम बात करते हैं uniform distribution of charge की बिटा uniform distribution of charge में जो पहला number आता है यह हमारा कहलाता है linear charge distribution linear charge distribution linear charge distribution तो linear charge distribution में होता क्या है जरा समझेगा आप लोग हमारे पास में एक rod है rod की length हमें दे रखी है यह हमने rod पर length के along length के along हमने rod पर charge को फैला दिया है हमने rod पर लंबाई के along charge को फैला दिया है और इतना charge हम लोगों ने लंबाई के along फैलाया है क्यों जब किसी लंबाई के ऊपर किसी length के ऊपर charge को फैलाया जाएगा जब किसी लंबाई के ऊपर या किसी length के ऊपर charge को फैलाएंगे तब हम use करेंगे linear charge distribution का और इस case में एक term आता है जिसे हम लोग बोलते है linear charge density यहाँ एक term आता है जिसे हम लोग बोलते है linear charge density इस linear charge density को हम lambda से denote करते हैं linear charge density को हम lambda से denote करेंगे और इसे निकालने का तरीका है यह बताईए rod पर कितना charge फैलाया क्यों और rod के लंबाई कितनी है जितना charge आपने rod पर फैलाया है उसे length से divide कर दीजिए तो यह निकल जाएगा lambda lambda is equal to q upon l इस lambda की जो si unit आपके पास में होगी si unit देखो charge की si unit होगी कुलाम और length की si unit होगी meter इसकी si unit रहेगी कुलाम पर meter तो आप ध्यान रखेंगे बिटा जब भी आप length के उपर charge को फैलाएंगे लंबाई करेंगे lambda से और lambda की value रहेगी q upon l इसकी si unit रहेगी कुलाम पर meter मैं आपको दो example बदाता हूं इसके अंदर example number one पेटा यह हमारे पास में एक ring है ring ध्यान रखे का ring है हमारे पास में यह क्योंकि spare भी ऐसा ही बनता है गोला भी ऐसा ही बनता है गोला चारो तरफ से 3D होता है गोला चारो तरफ से 3D होगा यह हमारे पास में ring है ठीक है हमने इस ring के surface पर यानि यहाँ पर charge को फैला दिया सबसे पहले आप यह देखो कि आपने जो charge फैलाया है वो charge आपने लंबाई पर फैलाया है या नहीं फैलाया है रिंग की रेडियस से आर यह रिंग है हमारे पास में रिंग एक बेंगल की तरह होता है एक चूड़ी की तरह होता है गोल सरकिल जिसके सरफेस पर चार्ज को फैला दिया तो यह तो लेंथ है हमारे पास में इसे हम सरकमफेरेंस बोलते हैं सरकमफेरें 2 pi r से डिवाइड करेंगे lambda is equal to q upon 2 pi r lambda is equal to q upon 2 pi r charge को circumference से डिवाइड करेंगे lambda निकल जाएगा एक छोटा सा example और देखें बचो आप लोग example यह है कि हमारे पास में इस बार half ring है half ring यह बेटा half ring है हमारे पास में इसकी radius है अपने पास में r ठीक है हमने half ring के surface पर यह यहाँ पर हमने half ring के उपर q charge फैलाया lambda बदाना है कितना होगा तो सबसे पहले आप यह देखें lambda निकालने के लिए एक तो charge को लंबाई पर फैलाना पड़ेगा अगर आपको lambda calculate करना है तो charge को length के उपर फैलाना पड़ेगा length के उपर यह पूरी length है बटा यह पूरी length है तो q को हम इस लंबाई से divide कर देंगे पूरी circumference कितनी होती है 2 pi r half ring है तो आधी circumference हो जाएगी pi r तो यहाँ lambda को हम लिख पाएंगे q upon pi r यहाँ हम lambda को लिखेंगे q upon 2 pi r यहाँ हम lambda को लिखेंगे q upon pi r यह पूरे ring के लिए है और यह आधे ring के लिए है उम्मीद है कि आप लोग समझ गए होंगे कि lambda का use कब होगा यह uniform distribution जब पूरे area पर यह पूरी लंबाई पर यह पूरे volume पर एक जैसे तरीके से charge को फैलाये जाए तो वो uniform हो गया uniform का जो पहला type है वो है linear charge distribution जब आप लंबाई पर charge को फैलाएंगे यानि length के along आप charge को distribute करेंगे तब हम use करेंगे lambda का और lambda की value रहेगी q upon l उम्मीद है कि समझ आ गई होगी बात जल्दी से नो down करिए फिर हम लोग आगे बढ़ते हैं ओके बचो तो note आप लोगों ने कर लिया होगा वीडियो को pause करके आप note कर सकते हैं second term पे हम लोग आते हैं second term है हमारे पास में aerial charge distribution aerial charge distribution aerial charge distribution ठीक है aerial charge distribution क्या है जब हम area के उपर charge को फैलाएंगे मान लो कि यह हमारे पास में sheet है और हमने इस sheet के उपर एक जैसे तरीके से charge को फैला दिया तो यह हमारा कहलाएगा aerial charge distribution और मान लीजे कि हमने यहाँ क्यों charge फैलाया है और यहाँ का जो area आपको दे रखा है वो है capital A तो यहाँ जिस term का हम use करेंगे उस term का नाम होगा surface charge density जब आप area के उपर charge को फैलाते हैं तो वहाँ जिस term का use करते हैं वो हमारा कहलाता है surface charge density surface charge density को हम sigma से denote करते हैं इसका नाम है बिटा sigma हम sigma से denote करेंगे और इसे निकालने का तरीका है बताओ पूरी sheet के उपर कितना charge फैलाया Q पूरी sheet का area कितना है A तो sigma is equal to Q upon A SI unit रहेगी आपके पास में कुलाम पर मीटर square SI unit रहेगी कुलाम पर मीटर square लेकिन ध्यान रखना यही सबसे important बात होती है इसके अंदर सबसे ज़्यादा बच्चा यही confused होता है कि sigma का use कब होता है sigma का use तब होता है जब आप area के उपर charge को फैलाते हो यह पहचान आपको खुद से करनी पड़ेगी कि charge को लंबाई पर फैला रखा है यह area पर फैला रखा है अगर charge को length के along फैला रखा है तो lambda और अगर charge को पूरे area पर distribute किया है तो sigma जैसे आप यह समझे बिटा कि यहाँ है हमारे पास में एक spare यह spare है बिटा हमारे पास में spare देखो spare और ring देखने में तो एक जैसी ही लगेंगे आप लोगों को लेकिन यह 3D है यह पूरा गोला है गोला समझ मेरी बात hollow spare है हमने इस hollow spare के surface पर यहाँ पर यानि हमने बहर वाले गोले पर charge को फैला दिया पूरे गोले पर हमने charge को फैला दिया radius आपको दे रखिये capital R ring में और surface में spare में फर्क होता है मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ ring तो ऐसे काम करेगा जैसे कि circle एक wire को circular form में मुड़ दिया तो ring बन गया यह पूरा गोला है spare है 10th class में यही basic आपको पढ़ाय जाता है तो जो sigma की value होगी कितना charge फैलाया Q charge और इसका यह जो outer area होता है यह वाला जो area होता है यह वाला पूरा area यह होता है 4 pi r square 4 pi r square तो sigma की value होगी Q upon 4 pi r square spare का जो area होता है वो 4 pi r square है तो आप ध्यान रखेंगे हमने charge को length पर फैलाया है या area पर फैलाया है जब भी area पर हम charge को फैलाएंगे आप sigma का use करेंगे बिटा जल्दी से note down करिए उमीद है कि समझा आ गई होगी बात अब आते हैं हम लोग third term में तो बिटा यह हो गया हमारे पास में aerial charge distribution इस तरीके से aerial charge distribution यह sigma का use करेंगे अब आते हैं हम third term में तीसरे वाले का जो नाम है हमारे पास में वो है volumetric distribution of charge volumetric distribution of charge volumetric distribution of charge कैसे volumetric distribution of charge काम करता है ठीक है देखो मालो की यह हमारे पास में एक solid spare है solid spare पूरा solid spare है ठीक है इस पूरे solid spare पर हमने charge को फैला दिया पूरे solid spare पर हमने charge को फैला दिया वेटा यह पूरा charge हमने solid spare पर फैला दिया पूरा ठोस गोला है अंदर तक मैंने चार्ज को फैला दिया इसके उपर इसकी जो radius है आपके पास में वो है capital R, यह है center पूरे गोले पर मैंने चार्ज को फैला दिया यह पूरी 3D body है इस पर जो चार्ज को फैला आया है वो है Q तो यहां हम जिस term का use करते हैं उसका नाम है volumetric charge density और volumetric charge density को हम denote करेंगे row से इसका symbol है बेटा row ठीक है वो ही charge को यहां आपने volume पर फैला आया है तो volume से divide कर देंगे row is equal to Q upon V और charge की SI unit रहेगी कुलंब पर मीटर क्यूब कुलंब पर मीटर क्यूब यह charge की SI unit रहेगी row is equal to Q upon V अच्छा अगर मैं इस body के लिए row की value निकालना चाहूँ तो Q charge फैला आया है और यह पूरा solid spare है solid spare का volume कितना होता है solid spare का volume होता है 4 by 3 pi r q तो यहां row की value निकल जाएगी यह देखो formula याद करना कोई मुश्किल काम बिलकुल नहीं है बहुत ही आसान है वह आप यह समझ लो lambda हो गया हमारे पास में Q upon length sigma हो गया Q upon area और row हो गया Q upon volume जो इमें main काम है वो यह है कि lambda का use कब करना है जब आप length पर charge को distribute करोगे sigma का use कब करना है जब आप area पर charge को distribute करोगे charge को फैला होगे तब इन तीनों टर्म्स का use करना है तो बच्चों जितना भी basic बताना था वो सब basic हमने आपको बता दिया है कल की class से हम सीधा start करेंगे Coulomb's law हम कल की class सीधा start करने वाले हैं Coulomb's law उमीद है कि आपको कोई परेशानी नहीं होगी आप अच्छे से काम कर पाएंगे और इतना भी आप लोगो को clear होगा तो बाकी बाते हम कल की class में discuss करेंगे बिटा